Maharashtra ने फाइल किया है Serial Nomination के लिए UNESCO में। UNESCO की World Heritage Site के लिए Maharashtra ने 14 मॉन्यूमेंट्स को Serial Nomination के लिए फाइल किया है। अब ये Serial Nomination क्या होता है, UNESCO किस तरह से किसी भी मॉन्यूमेंट को World Heritage Site का दर्जा देता है, ये सब चीज़ें हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। मैं हूं Raksha Raghuvanshi and welcome to logical education. देखिए, सबसे पहले आपके सामने ये Question है कि इनमें से कौन सा शिवाजी का बर्थ प्लेस है? Raigarh fort, Shivneri fort, Torna fort और lohgarh fort. आपको बताना है इनमें से कौन सा Answer सही है। इसका मैं लास्ट में, Video के लास्ट में आपको Answer दे दूंगी। अभी आप मुझे कमेंट करके बताइए कि इसका Answer क्या है। ओके, ठीक है। अब बात करते हैं इस NEWS के बारे में। देखिए, how UNESCO grants world heritage site a tag. किसी भी मॉन्यूमेंट को, किसी भी साइट को World Heritage Site का टैग किस तरह से देती है UNESCO, इसके लिए Serial Nomination क्या होता है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। देखिए, एक मॉन्यूमेंट अगर है तो उसका तो आ, सिर्फ एक का, जैसे कि हम बात करें ताजमहल की, ठीक है, तो वो एक है तो उसके लिए तो सिंगल हो जाता है, बट ग्रुप ऑफ मॉन्यूमेंट्स या ग्रुप ऑफ साइट्स जो होती हैं वो आपकी Serial Nomination में होती है, और वो किस तरह से इनका पूरा process चलती है उसको इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं, थोड़ा सा UNESCO के बारे में जान लेते हैं पहले। तो UNESCO क्या है तो फिर हम पता कर पाएंगे कि UNESCO किस तरह से किसी भी साइट को World Heritage Site में किस तरह से कंसीडर करती है। तो United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, United Nation की educational scientific, S for scientific, C for cultural और ओ फॉर ऑर्गेनाइजेशन है यूनाइटेड नेशन, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या है? United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. ये यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है जिसका वर्क क्या होता है? To promote world peace and security, ठीक है। इनको प्रमोट करना है, किस तरह से प्रमोट करना है? Through international cooperation in education. Education में कोऑपरेट करना है, साइंस और कल्चर में कोऑपरेट करना है। तो ये जो World Heritage Site में आते हैं वो कल्चर के जो आपकी चीज़ें हैं वो आती हैं, एजुकेशन के कुछ ऐसे मॉन्यूमेंट्स, कुछ ऐसी जगह जो इम्पोर्टेंस है उसकी, तो वो इसमें आती हैं। ओके, अब इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है? तो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है United Nation Economic and Social Council, ठीक है। तो इसके अंडर ही UNESCO वर्क करती है, ठीक है। जो पांच ऑर्गेनाइजेशन है जो आपकी यूनाइटेड नेशंस की, तो उनमें से एक है United Nation Economic and Social Council जिसके अंडर UNESCO है, ठीक है, जिसका पार्ट है मतलब ये।
अब इसमें कितने स्टेट्स हैं, तो यूनाइटेड नेशन के जितने मेंबर स्टेट्स हैं 193 वो इसमें आ जाते हैं, ठीक है। तो 193 मेंबर स्टेट्स हैं और 11 एसोसिएट मेंबर्स हैं जो इसके मेंबर नहीं हैं बेसिकली, ठीक है। एसोसिएट मेंबर जिस तरह से हम बोल सकते हैं कि जो हमारे ऑब्जर्व स्टेट होते हैं ना, तो सेम उसी तरह के एसोसिएट मेंबर्स हैं। ओके, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो पेरिस फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर है। ओके, और इसका फॉर्मेशन कब हुआ था, तो 1945 में हुआ था, सिक्सटीन ऑफ नवंबर 1945। आपको सिर्फ ईयर याद रखना है, डेट का इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है। तो United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation है, यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। एम क्या है, प्रमोट करना है साइंस को, कल्चर को, एजुकेशन को प्रमोट करना है। और ऑर्गेनाइजेशन, पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है, तो इकोनॉमिक और सोशल काउंसिल, ये पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है। 193 मेंबर स्टेट्स हैं और हेडक्वार्टर कहाँ पे है, पेरिस में है। फॉर्मेशन कब हुआ था, 1945 को हुआ था, ठीक है। अब इस NEWS के बारे में डिस्कस करते हैं, बेसिकली ये है क्या। तो Maharashtra की गवर्नमेंट ने सबमिट की है एक टेंटेटिव लिस्ट Serial Nomination के लिए, ठीक है। एक list of monuments, list of कुछ साइट्स की लिस्ट इन्होंने भेजी है। ये किस लिए भेजी है, ये चाहते हैं कि World Heritage Site का टैग मिले इनको। ये कितनी साइट्स हैं, तो 14 फोर्ट्स हैं, 14 फोर्ट्स हैं, ये सारे के सारे Maharashtra में ही हैं, ठीक है। From the era of seventeen century के ये फोर्ट्स हैं, Chhatrapati Shivaji के टाइम के ये फोर्ट्स हैं, उनसे मतलब मराठा जो एम्पायर है उससे रिलेटेड हैं ये forts. On the theme of Maratha military architecture in Maharashtra, ठीक है। जो मराठा का आर्किटेक्चर था ना, मराठा आर्किटेक्चर उस टाइम के हैं। अब जो Serial Nomination में जो लिस्ट आती है वो एक साथ कई सारे फोर्ट्स वगैरह आ जाते हैं इसमें, तो एक साथ एक जैसी जो चीज़ें दिखती हैं, एक जैसा आर्किटेक्चर होता है जिनका, उनको इसमें कंसीडर किया जाता है। ये एक ही होता है, सिंगल होता है, ठीक है। अब इसके बारे में अभी थोड़ा सा और डिटेल में देख लेते हैं। Serial Nomination है ये World Heritage Site के पास गया किस तरह से, पहले तो Maharashtra की गवर्नमेंट ने आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को ये लिस्ट दे दी, ठीक है। ये 14 फोर्ट्स की जो लिस्ट है वो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को दे दी। फिर आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर से अप्रूव कराई और इसके थ्रू ये UNESCO के पास चली गई, ठीक है। ये टेंटेटिव लिस्ट जो है वो, ठीक है, UNESCO ने इसको एक्सेप्ट कर लिया है। एक्सेप्ट करने का मतलब क्या है कि ये जो लिस्ट इन्होंने ये भेजी है ना Maharashtra ने, अब इस पर ये विचार करेंगे कि इसको World Heritage Site में रखना है या नहीं रखना है, ठीक है। तो इस तरह से ये टेंटेटिव लिस्ट इनके पास पहुंच गई है। अब according to World Heritage Site convention operational guidelines, World Heritage की जो कन्वेंशनल ऑपरेशनल गाइडलाइंस है, मतलब बेसिकली इसकी जो गाइडलाइंस है उसके हिसाब से जो टेंटेटिव लिस्ट होती है वो क्या होती है, एक इन्वेंट्री होती है of properties a country believes deserve to be a world heritage site. मतलब कि इस तरह की लिस्ट है जो कोई कंट्री चाह रही है कि इसको World Heritage Site का दर्जा मिले, तो उसको इस टेंटेटिव लिस्ट में कंसिडर करने के लिए एक कंट्री भेजती है और World Heritage Site इसको कंसिडर, उसको मानना है या नहीं मानना है वो World Heritage मतलब जो आपका UNESCO है उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। World Heritage Site में इसको रखना है या नहीं रखना। तो एक इन्वेंट्री है जो कोई कंट्री भेज रही है, अब वो क्या चाहती है कि इसको World Heritage Site में रखा जाए, ठीक है।
अब इसके बाद क्या होता है, after UNESCO includes a property in tentative list, अब जो टेंटेटिव लिस्ट में इसको इंक्लूड करता है उसके बाद नॉमिनेशन डॉक्यूमेंट को चेक करता है। नॉमिनेशन डॉक्यूमेंट क्या होता है, बेसिकली हमने UNESCO के पास जो साइट भेजी हैं, जो फोर्ट्स भेजे हैं, उनके बारे में हम बताते हैं कि क्यों इसको रखना चाहिए, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, किस टाइम का है, ये सब चीज़ें बताते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें उसमें बताई जाती हैं और ये कौन देखता है, ये देखती है जो UNESCO की World Heritage कमेटी है वो देखती है, ठीक है। तो ये कमेटी इस पर विचार करती है कि इसको रखना है या नहीं रखना। ओके, अब ये 14 फोर्ट्स की लिस्ट है, ये जो 14 फोर्ट्स हैं ये भेजे हैं Maharashtra govt ने। तो इनमें raigarh fort है, राजगढ़ फोर्ट है, shivneri fort है, torna fort है, lohgarh fort है, ये जो है लोनावला में है, ये torna fort पुणे में है, shivneri fort ये भी पुणे में है, ये शिवाजी का बर्थ प्लेस है। यही मैंने आपसे Question पूछा था, शिवाजी का बर्थ प्लेस कौन सा है, shivneri fort, ठीक है। raigarh fort ये कैपिटल फोर्ट थी महा जो maratha empire थी उसकी, और राजगढ़ फोर्ट ये भी कैपिटल रही है, ठीक है, maratha empire की। उसके बाद शेलहर फोर्ट, अब ये सब आपको नाम इतना याद नहीं रखने हैं, मल्हार फोर्ट, इसके बाद ये जैसे ये है अंकाई टंकाई फोर्ट, ठीक है, रंगाना फोर्ट, केशा फोर्ट, ये सभी फोर्ट है इसमें, ठीक है। तो 14 फोर्ट्स की लिस्ट है ये जो Maharashtra govt है उन्होंने भेजी है। ओके, अब बात करते हैं कि Serial nomination के लिए उन्होंने भेजी है, तो ये Serial nomination होता क्या है बेसिकली। तो देखिए, कोई भी नॉमिनेशन जिसमें क्या हो, दो या दो से ज़्यादा अनकनेक्टेड एरियाज हो। अनकनेक्टेड कैसे, मतलब कि एक जगह पे नहीं बना है, एक जगह पे बना है तो वो तो एक ही चीज़ हो गई, ठीक है। अब ये अनकनेक्टेड एरियाज हैं, ज्योग्राफिकली ये अनकनेक्टेड मतलब कि एक जगह से दूसरी जगह मतलब दूर है, ठीक है, तो ज्योग्राफिकल लोकेशन उनकी अलग अलग है। दो या दो से ज़्यादा ऐसे अनकनेक्टेड एरियाज की लिस्ट को भेजा जाए एक साथ, ठीक है, तो उसको बोलते हैं हम Serial nomination. इसमें और क्या है, तो single world heritage nomination may contain a series of cultural and natural properties in different geographical locations, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, सीरीज होती है कल्चरल और नेचुरल प्रॉपर्टीज, मतलब कि क्या है कि कोई भी हमें साइट भेजनी है कोई भी, तो ये तो वो हो गई उसकी सीरीज है, मतलब ऐसा नहीं कि एक अकेला है। अब आपका नाम ही इसे समझ आ रहा है कि Serial nomination है, मतलब कि एक साइट नहीं भेज रहे, एक साइट भेजा तो जैसे कि हमने आगरा का नाम बोल दिया तो वो तो एक हो गया। अब इसमें काफ़ी सारे फोर्ट्स या काफ़ी सारी साइट्स होती हैं जो कि इसमें भेजी जाती हैं, तो दो या दो से ज़्यादा हो सकती हैं, ठीक है, और जो ज्योग्राफिकल लोकेशन उनकी अलग अलग हो। उसके बाद serial nomination should be treated a single nomination. Serial nomination होता है उसमें चौदह भेज दो, पंद्रह भेज दो, कितनी भेज दो, वो एक single nomination ही होगा, ठीक है, वो अलग अलग नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि आपने बहुत सारे नॉमिनेशन को एक पैकेज बना के भेज दिया हो एक, एक सिंगल कवर लेटर में, मतलब कि वो Serial nomination में जितने भी आपने फोर्ट्स भेजे हैं या जितनी भी साइट्स भेजी हैं वो सब एक ही कंसीडर की जाएंगी, ना कि एक से ज़्यादा, ठीक है। बहुत सारी साइट्स को आप नहीं भेज सकते, एक तरह की होंगी, ये आपको समझ आ गया। ज्योग्राफिकल लोकेशन उनकी अलग अलग हो सकती है। और क्या है इसमें, क्या होता है, they provided That they are related because they belong to, किस तरह से वो रिलेटेड होते हैं, क्योंकि वो एक तरह का उनका हिस्टोरिक कल्चर होता है, ठीक है, एक तरह के हिस्टोरिक कल्चर ग्रुप से होते हैं। जैसे कि ये maratha empire से रिलेटेड है तो सभी तरह का आर्कोलॉजिकली वो सेम है, सेम हिस्टोरिक कल्चरल ग्रुप है, ठीक है। कोई भी प्रॉपर्टी है जो जिसकी कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं, जो ज्योग्राफिकल एरिया है वो सेम तरह का है, सेम तरह का प्रॉपर्टी है, सेम तरह के ज्योग्राफिकल, मतलब जो ज्योग्राफिकल एरिया तो अलग अलग है, जैसे कि मरा जो Maharashtra है उसमें फैला हुआ था पूरा maratha empire, ठीक है, तो अलग अलग जगह पर है, लेकिन सेम तरह की हिस्टोरिक कल्चरल ग्रुप है, सेम तरह की सेम टाइप की प्रॉपर्टीज हैं, सेम जियोलॉजिकल और सेम जियोमॉर्फोलॉजिकल फॉर्मेशन है, ठीक है, भू आकृतिक संरचना उनकी सेम है। इसके बाद सेम बायो जियोग्राफिक प्रोविंस है, एक तरह के प्रोविंस से वो रिलेट करते हैं, एक तरह का इकोसिस्टम है, तो ये जो होते हैं उसको हम Serial nomination में भेज सकते हैं, मतलब सेम तरह की चीज़ है उसको आप Serial nomination में भेज सकते हैं, वो एक ही World Heritage साइट कंसिडर की जाएगी। ओके, अब ऐसा नहीं है कि इंडिया में तो फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है, बट इससे पहले वर्ल्ड में और भी World Heritage साइट ऐसी हैं जो Serial nomination है जिनका, जैसे कि ये वेलफ्रेज ऑफ फ्लैंडर्स एंड वेलोनिया, ये बेल्जियम में है, इनको किया गया था। Rock art of Mediterranean basin, ये जो है ये आपका स्पेन में, इनको किया गया है इससे पहले 1996 में। हिस्टोरिक मॉन्यूमेंट ऑफ जो क्योटे के, एंशिएंट क्योटो के जो जापान है वहाँ के हिस्टोरिक मॉन्यूमेंट्स जो थे उनको Serial nomination के थ्रू World Heritage साइट का दर्जा मिला है, ठीक है। इसके अलावा भी है, तो मैं आपको ये दिखा देती हूँ ये कहाँ पर है, ये हम सारा देख लेते हैं। देखिए ये है, जैसे कि आपके ये क्योटो वाले हैं, ये आप देख रहे हैं, ये जो मॉन्यूमेंट्स हैं ये यहाँ पे, तो ये कई सारे मॉन्यूमेंट्स हैं यहाँ पे, तो ये सभी के सभी एक जैसा अगर हैं तो इनको World Heritage साइट बनाया जाएगा। जैसे आप यहाँ पे एक इमेज देखिए आपने, और इसके अलावा आप दूसरी इमेज भी देख सकते हैं, ये जो इमेजेस हैं देखिए ये है ना, ये वाली, ठीक है, तो सेम तरह का है। इसी तरह से अगर हम बात करें, ये आपके चर्चेस जो हैं यहाँ के, ये देखिए रोमानिया के जो ये चर्चेस हैं एक तरह के हैं, तो ये फिर ये यहाँ पे हैं, ये आप यहाँ पे देख सकते हो, ये देखिए ये यहाँ पे हैं ये, ठीक है, हम इसको मैप में भी देख सकते हैं, ये पूरी की पूरी ये चर्चेस हैं। इसके अलावा आप बेल्जियम के बात करें तो बेल्जियम के ये हैं, देखिए ये जो सेम तरह के हैं, आप इसको साइट पर भी देख सकते हो, ये UNESCO की साइट पर ही मैं दिखा रही हूँ आपको, ये किस लोकेशन पे है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये देखिए है ना, ये फ्रांस और बेल्जियम का पार्ट है ये सारे के सारे मॉन्यूमेंट्स, तो इतने सारे मॉन्यूमेंट्स हैं यहाँ पे, ठीक है। तो हम इनके बारे में डिटेल में नहीं पढ़ेंगे कब के हैं, तो ये आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं पूरा डिटेल में।
यहाँ पे हम जो लेक्चर बना रहे हैं उससे रिलेटेड इतना नहीं है ये, तो इसीलिए हम इसको डिटेल में नहीं पढ़ने वाले हैं। तो एक तरह की जो साइट्स हैं उनको बेसिकली इनमें लिया जाता है। ऑस्ट्रेलियन फॉसिल मैमल साइट्स जो हैं ऑस्ट्रेलिया में, ये भी इसी टाइप की हैं। तो यहाँ पे ये हमने डिस्कस किया। अब बात करते हैं उस Question की जो मैंने आपसे स्टार्टिंग में पूछा था, तो इसका Answer आपको मैं Video में बता ही चुकी हूँ। शिवाजी का बर्थ प्लेस कौन सा है? तो shivneri fort जो पुणे में है वो शिवाजी का बर्थ प्लेस है। ओके, और इसके अलावा सबसे पहला फोर्ट जो शिवाजी ने जो जो जीता था वो torna fort कंसिडर किया जाता है। ठीक है, रायगढ़ इनकी कैपिटल रही है। ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंस है इन फोर्ट्स की। और I think आपको थोड़ा सा वॉइस में प्रॉब्लम हो रही होगी यहाँ पे, because मैं थोड़ा बाहर हूँ तो मे बी थोड़ा आउटसाइड साउंड भी आपको आ सकता है, तो सॉरी फॉर दैट, थोड़ा इनकन्वीनियंस होगा इसकी वजह से। ओके, तो यहाँ पे हमने ये लेक्चर कंप्लीट किया। आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। Video पसंद आया तो इसको लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you so much, thanks for watching.